आपका अपना channel India A1 news, जो रखे आपको ए वन।
आप सबको पता है, कल Crime Branch की एक टीम, delhi police की एक टीम मुख्यमंत्री arvind kejriwal जी के आवास पर आई थी और एक Notice देना चाह रही थी। पाँच घंटों तक उन्होंने सड़क पर इंतज़ार किया और आखिर में ये Notice सीएम ऑफिस, सीएम दफ्तर के किसी स्टाफ को देके गए। ये Notice की कॉपी मेरे पास है, ये है Notice की वो कॉपी। ना इसमें कोई एफआईआर का जिक्र है, ना तो ये समन्स है, ना ये कोई प्रिलिमिनरी इंक्वायरी है, ना इसमें कोई सीआरपीसी की धारा का मेंशन है, ना आईपीसी की धारा का मेंशन है। केवल और केवल वाइट पेपर पे ये एक खत है। Crime Branch की तरफ से ये arvind kejriwal को केवल एक खत है और एक खत को सौंपने के लिए दुख होता है कि एक खत को सौंपने के लिए भाजपा ने delhi police के एक सीनियर अफसर को पाँच घंटे तक नौटंकी कराने के लिए मुख्यमंत्री आवास के घर के बाहर सड़क पे नचाया। बहुत दुख होता है हमें, हमारी सहानुभूति है इस अफसर से कि उनको ये काम करने पे मजबूर किया। आप खुद सोचिए, ये केवल और केवल एक खत है। हर दिन अगर आप देखो तो किसी के भी घर अमेजॉन, फ्लिपकार्ट के डिलीवरी बॉयज आते हैं, कुछ देके जाते हैं, कोई खत आता है, पोस्टमैन आता है, चिट्ठी देके जाता है। हर मंत्री के घर के बाहर या हर मुख्यमंत्री के घर पे एक डाक ऑफिस होती है जो ये खत रिसीव करती है। तो ये क्यों हुआ कि Crime Branch के एक सीनियर अफसर को भाजपा के कहने पर पाँच घंटे तक केवल और केवल यही गुजारिश करने के लिए कि नहीं मैं दूंगा तो मुख्यमंत्री के हाथ में दूंगा ये खत, जिसका कोई लीगल बेसिस नहीं था। मुझे दुख होता है Crime Branch के इस अफसर पर कि जब उसने नौकरी ज्वाइन करी थी तब क्या सोचा होगा कि मैं क्राइम को ख़त्म करने के लिए नौकरी में आया हूँ। दिल्ली जैसी राजधानी में अगर मुझे Crime Branch में ऑफिसर बनाया गया है तो मैं अपहरण के केसेस सॉल्व करने के लिए आया हूँ, महिला सुरक्षा पहुँचाने के लिए आया हूँ, बड़े-बड़े क्राइम सॉल्व करने के लिए आया हूँ, ना कि मुख्यमंत्री घर के बाहर भांगड़ा और नौटंकी करने के लिए पाँच घंटे तक बीजेपी के इशारे पे खड़ा रहूंगा। और उसके बाद भी, उसके बाद भी जो उन्होंने किया वही हुआ कि सीएम ऑफिस के आ, आ, किसी अफसर को वो चिट्ठी देके गए।